हेलो एवरीवन मेरा नाम रजत है मैं अडोबी कंपनी में एज ए सोफ्ट्वेर टेस्टर काम करता हूं सोफ्ट्वेर टेस्टिंग इंटर्व्यू में जो क्वेशन पूछे जा सकते हैं उन्हीं क्वेशन को हम इस सेरीज में डिसकेस करेंगे इस इंटर्व्यू सेरीज का पहला वीडियो है हमारा वाय डू यू वांट तो पर्शू यूर कैरियर इन दा फिल्ड ऑफ सोफ्ट्वेर टेस्टिंग यह किसी भी सोफ्ट्वेर टेस्टिंग इंटर्व्यू का पहला क्वेशन हो सकता है कि आप अपना कैरियर एजे सोफ्ट टेस्ट क्यों देखना चाहते हैं सो उसका आप मल्टिपल्स रीजन आप दे सकते हैं कुछ पॉइंट मैं यहां पर आपको बता देता हूं कि सोफ्ट्वेर टेस्टिंग के लिए सबसे पहले जो रिक्वार्मेंट होनी चाहिए किसी भी परसंस के अंदर वो है कि आपके पास Observation Skills हो, Investigation Skills हो इसे क्या फाइदा होगा अगर आपकी पास Observation Skills और Investigation Skills अच्छी है सो आप एक सिस्टम को एक प्रोड़क्ट को अच्छे सी Investigate कर सकते हो अपनी Observation वहां पर दे सकते हो और वहां पर आपको Defect या बग मिलने के chances बढ़ जाते हैं दूसरा आप यहाँ पर point दे सकते हैं कि आपके अंदर lot of patience है यानि अगर आप suppose एक project यह मिला आपको उसमें काफी time लग रहा है आपको testing करने में, तो उसके लिए आपके पास patience होना बहुत जुरूरी है, अगर आपके पास patience नहीं होगा, तो आप अच्छे से testing नहीं कर पाऊगे अगर आप अच्छे से testing नहीं कर पाएंगे तो वहाँ पे आप defect find नहीं कर सकते हैं इसलिए एक software tester के अंदर lot of patience का होना बहुत जुरूरी है third point यहाँ पे दे सकते हैं कि मुझे challenges challenges लेना पसंद है challenges का मतलब यहाँ पे है कि अगर कोई भी project आपके पास आता है तो उसमें एक limited time ही आपको दिया जाता है कि आपको इस date तक आपको इस project की software की इस product की आपको testing खतम करके देनी है तो वह आपके लिए challenge होगा कि आप कैसे उस product की testing एक within certain time of period period of time में आप खतम कर सकते हैं और इसके बाद आप अपना next point जो सबसे important मुझे लगता है कि अभी की market में current situation में testing का बहुत demand है market के अंदर कोई भी product market में ऐसा नहीं है जो without testing market में evolve हुआ हो market में अपनी जगह बना पाया हो सबसे पहले जब भी कोई product जब भी कोई project market में आता है तो उससे पहले उसकी proper testing की जाती है आइदर वो manual testing हो या automation testing हो आने वाले time में automation का automation testing का time बढ़ेगा इसका chances बढ़ेंगे बट ऐसा नहीं कि manual testing का जो chances जो कम हो जाएंगे कहीं पर भी आप चले जाओ वहाँ पर आपको जितनी requirement आपकी automation testing की होगी उतना ही requirement वहाँ पर आपका manual testing का भी होगा तो हम ये कह सकते हैं कि testing का demand है market के अंदर इस वजह से भी मुझे choose करना है software testing के अंदर अपना carrier and दूसरा इसके बाद अगर आप देना चाहते हैं कि जब भी कोई software market में आएगा अगर वो product अच्छा होगा अगर उस पर आपने testing की होगी तो आपको एक kind of satisfaction मिलेगा उससे कि हाँ इस product पर मैंने काम किया था इस पर मैंने ये bug ढूंडे थे इस वज़े से ये product इतना अच्छा काम कर रहा है क्योंकि मैंने अच्छे से testing की थी तो वहाँ से आपको kind of satisfaction भी मिलता है इसके बाद आप point अपना रख सकते हैं कि software जो testing है या कोई किसी भी तरह का testing है वो सिरफ आपका EQ field में नहीं है वो आपका banking में हो सकता है वो आपका finance में हो सकता है वो आपका किसी technology का हो सकता है यहाँ पे आपको एक vast knowledge मिलेगी different different things की यह भी आप बोल सकते हैं कि मुझे यहाँ पे knowledge मिलेगी various product पे various stuff पे various technology पे यह different different आप points अपने questions अपने answer में आप दे सकते हैं जो मैंने आपको बताया अगर आपको पूरा question का answer चाहिए तो आप यह question का answer यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पूरा यहाँ पे आपके लिए लिख दिया है तो यह आप देख सकते हैं कि आपको क्यूं अपना carrier आज़े software tester परिश्यू करना है software industry के अंदर इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगिये तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस वीडियो को अपने दोस्तों के शाथ जारस जारस शेयर आप कर सकते हैं इस वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में